जय हिंद फ्रेंड्स, मैं शिव PRATIBHA EDUCATION प्लेटफॉर्म से आपका स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि 31 जनवरी को CTET की एग्ज़ाम होने वाली है और हम लोगों ने इस इस श्रृंखला में बहुत सारे क्वेश्चनों को कर लिया है जो कि परीक्षा के लिहाज से काफ़ी महत्वपूर्ण है और इस सेशन में फिर से उन प्रश्नों को करेंगे जो कि परीक्षा में काफ़ी रिपीटेड हुए हैं और बार-बार पूछे जाते रहे हैं। तो फ्रेंड्स, इस सेशन में हम बाल विकास एवं शिक्षा से शास्त्र से संबंधित प्रश्नों को करेंगे। यदि आप भी जो है शिक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो उससे पहले जो है परीक्षा देने जाने से पहले ज़रूर इस सेशन को देखें। तो चलिए बिना समय गवाए शुरू करते हैं आज का ये सेशन। पहला क्वेश्चन है और कहा जा रहा है कि वर्णांधता एवं हीमोफीलिया लिंग संलग्न रोग है, जो कि कैसे होते हैं, तो ये वंशानुगत रोग है, ये वंशानुगत रोग के प्रकार होते हैं, तो आप इसे ध्यान रख सकते हैं। वर्णांधता यानी कि जन्म से अंधता, अंधा और हीमोफीलिया। बात करें फ्रेंड्स तो वर्णांध व्यक्ति जो होते हैं वो लाल और हरा रंग में भेद नहीं कर पाता और इसे जो है प्रोटीन दोष या डाल्टोनिज्म कहते हैं। वर्णांध जो व्यक्ति होते हैं उन्हें जो है वर्णक यानी कि कलर पहचानने में दिक्कत होती है और लाल व हरा रंग में जो है भेद नहीं कर पाते, इसे जो है इसमें प्रोटीन दोष या डाल्टोनिज्म भी कहते हैं। तो प्रोटीन दोष और डाल्टोनिज्म के कारण जो है वह लाल और हरा रंग में भेद नहीं कर पाता। वर्णांधता का वर्णन सर्वप्रथम होर्नर महोदय ने किया था और कब किया, तो अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में जो है होर्नर महोदय ने वर्णांधता का वर्णन किया।
कौन है?
आगे क्वेश्चन ये कहा गया है फ्रेंड्स कि हीमोफीलिया रोग में व्यक्ति के रुधिर का थक्का नहीं बनता और थक्का नहीं बनने के कारण जो है यह थक्का नहीं बनने के कारण जो है विटामिन के होता है। विटामिन के के कारण ही जो है रक्त का थक्का बनता है और हीमोफीलिया जो रोग होती है इसमें जो है रक्त का थक्का नहीं बनता, तो इसे आप ध्यान रख सकते हैं, जो कि विटामिन के की कमी के कारण भी हो सकती है और इसे रक्त स्रवण रोग भी कहते हैं, तो ब्लड ब्लीडिंग डिजीज भी इसे कहते हैं। आगे कहा गया है कि उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत के प्रवर्तक कौन है, तो थार्नडाइक महोदय की बात करें तो थार्नडाइक महोदय जो है फ्रेंड्स उद्दीपक अनुक्रिया के सिद्धांत के प्रवर्तक हैं। आगे बात की जाए फ्रेंड्स तो आगे कहा गया है कि क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत, क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत इनके प्रवर्तक कौन है, तो स्किनर महोदय की बात करें तो स्किनर महोदय जो है फ्रेंड्स ये क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत के प्रवर्तक हैं। आगे बात की जाए फ्रेंड्स तो आगे कहा गया है कि अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत, इसके प्रवर्तक कौन है, तो पावलोव महोदय की बात करें तो पावलोव महोदय जो है अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत के प्रवर्तक हैं। आगे बात की जाए फ्रेंड्स तो आगे कहा गया है कि समीपता का अनुबंधन सिद्धांत, समीपता का अनुबंधन सिद्धांत यानी कि समीप में रहकर शिक्षकों द्वारा जो एक प्रकार से बंधन बना के उन्हें जो शिक्षण किया जाता है, अधिगम कराया जाता है, तो ये जो अनुबंधन सिद्धांत के प्रवर्तक गुथरी हैं, गुथरी महोदय जो है इनके प्रवर्तक हैं।
आगे बात की जाए फ्रेंड्स तो आगे कहा गया है कि प्रबलन सिद्धांत, तो प्रबलन सिद्धांत के जो प्रवर्तक है वो क्लार्क एल हल है और क्लार्क एल हल की बात करें तो ये जो है प्रबलन सिद्धांत के समर्थक है। आगे बात की जाए फ्रेंड्स तो आगे कहा गया है कि चिन्ह अधिगम का सिद्धांत, और चिन्ह अधिगम के सिद्धांत के जो प्रवर्तक है वो टॉलमैन है। टॉलमैन जो है चिन्ह अधिगम सिद्धांत के प्रवर्तक है। आगे बात की जाए फ्रेंड तो आगे ये कहा गया कि सूक्ष्म या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत, और इनके जो प्रवर्तक है ये कोहलर महोदय, यानी कि कोहलर वे वैज्ञानिक है जिन्होंने सूक्ष्म या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत दिया और ये जो है इंपॉर्टेंट है। उसके बाद फ्रेंड्स कहा गया है कि अधिगम क्षेत्र का सिद्धांत, और अधिगम क्षेत्र के सिद्धांत की बात करें तो इनके जो प्रवर्तक है वो लेविन महोदय की बात करें तो लेविन महोदय जो है इनके प्रवर्तक है। आगे बात की जाए फ्रेंड्स तो आगे ये कहा गया है कि अधिगम सोपान सिद्धांत, और अधिगम सोपान सिद्धांत के जो प्रवर्तक है वो आर एम गैने हैं, और आर एम गैने की बात करें तो इन्होंने जो है अधिगम सोपान सिद्धांत को दिया है। आगे बात की जाए फ्रेंड तो आगे ये कहा गया है कि सामाजिक अधिगम का सिद्धांत, और सामाजिक अधिगम के सिद्धांत की बात करें तो अल्बर्ट बंडूरा महोदय, इन्होंने जो है सामाजिक अधिगम का सिद्धांत दिया है, अल्बर्ट बंडूरा महोदय। फ्रेंड्स आगे बात की जाए तो आगे कहा गया कि प्राकृतिक उद्दीपक भोजन, अप्राप-, अप्राकृतिक उद्दीपक घंटी की आवाज़ तथा प्राकृतिक अनुक्रिया जो है ये लार आना है। तो प्राकृतिक उद्दीपक में जो है भोजन शामिल होते हैं, जो कि नेचुरली रूप से जो है भूख लगती है तो हम भोजन की ओर जाते हैं, तो ये प्राकृतिक उद्दीपक की श्रेणी में आते हैं। जबकि अप्राकृतिक उद्दीपक की, उद्दीपक की बात करें तो मैनमेड जो है घंटी होती है और ये जो बजाई जाती है जब क्लासरूम में, तो बजने के उपरांत जो है इससे जो है अभी इस, इस उद्दीपक के सहारे जो हम क्लास में बैठ जाते हैं, तो ये अप्राकृतिक उद्दीपक का एक एग्जाम्पल है, उदाहरण है। जबकि प्राकृतिक अनुक्रिया की बात करें तो मुँह में खुद से लार आ जाना, यानी कि रसगुल्ले को देखकर मुँह में लार आ जाना, यह प्राकृतिक अनुक्रिया का उदाहरण है, एग्जाम्पल है। आगे बात की जाए फ्रेंड तो आगे ये कहा गया है कि थार्नडाइक के उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत, और उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत के जनक थार्नडाइक है, इन उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत के प्रवर्तक थार्नडाइक है, और उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत को चयन एवं संबंध का सिद्धांत भी कहते हैं। उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत को चयन एवं संबंध का सिद्धांत भी कहते हैं, और जिसके जो है प्रवर्तक थार्नडाइक महोदय है, तो इसे आप ध्यान रख सकते हैं। आगे ये कहा गया है कि गणित के प्रश्नों का समाधान करना यह कि किस सिद्धांत द्वारा है, तो प्रयास और त्रुटि के सिद्धांत द्वारा जो है यह संभव है गणित के प्रश्नों का समाधान करना। और यह जो कॉन्सेप्ट दिया है यह थार्नडाइक महोदय ने दिया है, जिन्होंने उद्दीपक अनुक्रिया का सिद्धांत भी दिया है और साथ साथ प्रयास और त्रुटि का सिद्धांत भी दिया है। मनोवैज्ञानिकों ने अनुबंधन को दो भागों में बांटा है, क्लासिकी अनुबंधन और साधनात्मक अनुबंधन। तो अनुबंधन को जो है मनोवैज्ञानिकों ने दो भागों में बांटा, क्लासिक अनुबंधन और साधनात्मक अनुबंधन, तो इसे आप ध्यान रख सकते हैं। आगे ये क्वेश्चन पूछा गया है कि Edward Chase Tolman, Edward Chase Tolman की पुस्तक का नाम क्या है, तो अ, Purposive behaviour in animals and man, purposive behaviour in animals and man, इनके जो लेखक है वो एडवर्ड चेस टालमैन है, तो इसे आप ध्यान रख सकते हैं। आगे कहा गया है कि कोहलर महोदय की पुस्तक का नाम क्या है, तो mentality of apes, mentality of apes ये जो है कोहलर महोदय के पुस्तक का नाम है और इन्होंने जो है सुल्तान नाम के चिंपांजी पर जो है अपने मनोवैज्ञानिक कॉन्सेप्ट का प्रयोग किया था, तो इसे भी आप ध्यान रख सकते हैं। आगे कहा गया है कि स्किनर की पुस्तक का नाम क्या है, तो स्किनर की पुस्तक का नाम द बिहेवियर ऑफ ऑर्गेनिज्म की बात करें तो ये जो है स्किनर महोदय की पुस्तक है। द बिहेवियर ऑफ ऑर्गेनिज्म की बात करें तो ये जो है स्किनर महोदय की पुस्तक है। आगे कहा गया है कि ई एल थार्नडाइक, इनकी पुस्तक का नाम क्या है, तो एजुकेशनल साइकोलॉजी की बात करें, ये जो पुस्तक है ये ई एल थार्नडाइक महोदय की है और ई एल थार्नडाइक महोदय की पुस्तक का नाम है एजुकेशनल साइकोलॉजी। आगे बात की जाए तो क्लार्क एल हल की पुस्तक का नाम क्या है, तो प्रिंसिपल ऑफ बिहेवियर की बात करें, ये जो पुस्तक है प्रिंसिपल ऑफ बिहेवियर ये क्लार्क एल हल की पुस्तक है और क्लार्क एल हल की जो पुस्तक है उनका नाम है प्रिंसिपल ऑफ बिहेवियर। आगे बात किया गया है कि अनुबंधन के पिता I P Pavlov को कहा जाता है। अनुबंधन के पिता किसे कहा जाता है, तो ये I P Pavlov को कहा जाता है। आगे बात किया गया है कि कोहलर ने अपना प्रयोग सुल्तान नामक चिंपंजी पर किया था, तो इसे हमने बताया था। स्किनर ने जो है अपना प्रयोग चूहे और कबूतर पे किया था, तो इसे आप ध्यान रख सकते हैं। भूल भुलैया जो है वो टालमन मनोवैज्ञानिक से संबंधित है। भूल भुलैया किससे संबंधित है, तो ये अक्षय कुमार से नहीं, टॉलमन मनोवैज्ञानिक से संबंधित है। उसके बाद बात करते हैं तो मौलिक पाप का सिद्धांत, इसके प्रवर्तक जो है संत आगस्टाइन की बात करें तो ये जो है मौलिक पाप के सिद्धांत के प्रवर्तक है, जन्मदाता है और मौलिक पाप के सिद्धांत के प्रवर्तक संत आगस्टाइन है। मनोसामाजिक विकास का सिद्धांत, मनोसामाजिक विकास का सिद्धांत, इसके प्रवर्तक जो है संत इरिक्सन है और संत इरिक्सन की बात करें तो ये जो है मनोसामाजिक विकास के सिद्धांत से संबंधित है। कहा गया है कि सैमुअल एस्माइल के अनुसार, सैमुअल एस्माइल एक मनोवैज्ञानिक है और इनके अनुसार जो है चरित्र जो है ये आदतों का जो है एक पुंज है। चरित्र जो होता है ये जितने भी आदत होते हैं उसका जो है एक पुंज है। उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो मनोवैज्ञानिक बनने से पहले जीन पियाजे क्या थे, तो मनोवैज्ञानिक बनने से पहले जीन पियाजे एक जंतु वैज्ञानिक थे, तो इसे भी आप ध्यान रख सकते हैं। उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो जीन पियाजे ने व्यक्ति को जन्म से जो है क्रियाशील माना है, तो ये भी आप ध्यान रख सकते हैं। आगे कहा गया है कि कोहलबर्ग के नैतिक विकास सिद्धांत में, कोहलबर्ग के नैतिक विकास सिद्धांत में प्रौढ़ावस्था को शामिल नहीं किया गया है, तो इनके जो नैतिक विकास का सिद्धांत है इसमें प्रौढ़ावस्था को शामिल नहीं किया गया है, तो इसे आप ध्यान रख सकते हैं। आगे ये कहा गया है कि अभिप्रेरणा एक जन्मजात सहज सहज प्रत्यय आंतरिक और अदृश्य शक्ति है। अभिप्रेरणा जो है एक जन्मजात सहज प्रत्यय आंतरिक और अदृश्य शक्ति है, तो इसे ध्यान रख सकते हैं। अभिप्रेरणा का जो उद्देश्य होता है वो निर्देशित रहता है, यानी कि उसी माध्यम से जो है जैसे जैसे अभिप्रेरणा मिलती जाती है उस प्रकार से यह निर्देशित होता रहता है। अभिप्रेरणा जो है एक मनोव्यवहारिक क्रिया है। अभिप्रेरणा का जन्म किसी आवश्यकता के कारण होता है, यानी कि कहीं ना कहीं कोई आवश्यकता होती है तभी जो है वो अभिप्रेरणा आती है। आगे कहा गया है कि अभिप्रेरणा में तत्परता और सक्रियता ये दोनों निहित होती है। किसमें? अभिप्रेरणा में। अभिप्रेरणा जो है एक कैसी इकाई है? तो यह जो है एक भावनात्मक इकाई है और इसे आप याद रख समझ सकते हैं। आगे कहा गया है कि अभिप्रेरणा जो है एक अप्रत्यक्ष शक्ति है, यानी कि इनडायरेक्ट शक्ति है और वो जो है अंदर से आती है। किसी न किसी उद्दीपन को देखने के उपरांत जी ही जो है यह बच्चों में अंदर से आती है। उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो आगे कहा गया है कि अभिप्रेरणा का ज्ञान उसके परिणामों के निरीक्षण से संभव है। उसके बाद अभिप्रेरणा के जो है चार प्रमुख तत्व होते हैं, आवश्यकताएं, चालक, उद्दीपन और अभिप्रेरक। और ये चार जो तत्व होते हैं ये अभिप्रेरणा के चालक होते हैं, तत्व होते हैं। आगे बात की जाए फ्रेंड तो आगे ये कहा गया है कि थॉमसन के अनुसार जो है अभिप्रेरणा दो प्रकार की होती है। किसके अनुसार? तो थॉमसन के अनुसार तो एक स्वाभाविक होती है और दूसरी जो है कृत्रिम होती है, यानी कि एक नेचुरल होती है और दूसरी जो है मैनमेड होती है। इसे आप ध्यान रख सकते हैं। और थॉमसन ने इन्हें दो भागों में बांटा है। मैस्लो ने भी अभिप्रेरणा को दो भागों में बांटा और उसने बताया कि एक अर्जित होती है और दूसरी जो है जन्मजात होती है। एक अर्जित होती है और दूसरी जन्मजात होती है। ये बात मैस्लो ने अभिप्रेरणा को दो भागों में बांटकर बताया। गैरिट महोदय ने अभिप्रेरणा को तीन भागों में बटाया बांटा और उन्होंने कहा कि एक जैविक होती है, एक मनोवैज्ञानिक होती है और तीसरा जो है सामाजिक होती है। तो तीन प्रकार की अभिप्रेरणा अभिप्रेरणा जो है मानव में पाई जाती है, बच्चों में पाई जाती है। आगे बात करें तो आगे कहा गया कि फ्रायड के अनुसार तो इन्होंने जो है दो मुख्य कारक बताया फ्रायड ने और बताया कि एक मूल प्रवृत्ति और दूसरा जो है अचेतन तत्व, और ये जो है कॉन्सेप्ट फ्रायड महोदय ने दिया। आगे बात की जाए फ्रेंड तो मैस्लो ने मैस्लो ने मांग के पांच सिद्धांत पांच सिद्धांत दिए। जैविकीय निम्न मांग, सुरक्षा की मांग, सामाजिक मांग, स्व सम्मान की मांग एवं अपरोक्षोना अपरोक्षानुभूति की मांग। तो फ्रेंड्स मैस्लो महोदय ने जो है मांग के पांच सिद्धांत दिए, जैविकीय या निम्न मांग, सुरक्षा की मांग, सामाजिक मांग, स्व सम्मान की मांग एवं अपरोक्षानुभूति की मांग। तो इसे आप ध्यान रख सकते हैं। आगे कहा गया है कि भारतीय मनोवैज्ञानिक केवल दो संवेग स्वीकार करते हैं, सकारात्मक संवेग जिसमें सम्मान, श्रद्धा, भक्ति, मित्रता, आसक्ति, प्रेम, स्नेह, वात्सल्य, दया, अभिमान, गर्व, ये सब जो है शामिल है और ये सब जो है सकारात्मक संवेग के अंदर शामिल है अकॉर्डिंग टू भारतीय साइकोलॉजिस्ट। फ्रेंड्स नकारात्मक संवेग की बात करें तो अकॉर्डिंग टू भारतीय साइकोलॉजिस्ट नकारात्मक संवेग में संवेग में भय, घृणा, कायरता, क्रोध, ईर्ष्या, जलन, अधिकार, ये सब जो है ये सब जो है नकारात्मक संवेग के अंदर शामिल है।
आगे बात की जाए फ्रेंड तो आगे ये कहा गया है कि अभिप्रेरणा सीखने की एक शर्त है। ये बात किसने बताया? तो मेल्टन महोदय ने जो है फ्रेंड्स बताया कि अभिप्रेरणा जो है एक सीखने की एक शर्त है। आगे कहा गया है कि सीखने की प्रक्रिया तभी अच्छी होगी जब अभिप्रेरणा होगी। तो ये बात जो है एंडरसन महोदय ने बताया और एंडरसन महोदय ने बताया कि सीखने की प्रक्रिया तभी अच्छी होगी जब जो है अभिप्रेरणा अच्छी होगी। आगे कहा गया है कि अभिप्रेरणा के लिए शिक्षक सरल शब्दों में निम्न प्रक्रियाएँ अपना सकते हैं, जिसमें उद्देश्य, पुरस्कार, दंड, प्रगति का ज्ञान, निंदा, प्रशंसा, स्पर्धा, आकांक्षा निर्माण, प्रोत्साहन, अनुमोदन, व्यावसायिक लक्ष्य। तो इन इन सरल शब्दों से जो है अब शिक्षक विद्यार्थियों में अभिप्रेरणा को जगा सकते हैं और वो वो जो शब्द है, वो समाज, वो जो कॉन्सेप्ट है, ये है उद्देश्य, पुरस्कार, दंड, प्रगति का ज्ञान, निंदा, प्रशंसा, स्पर्धा, आकांक्षा निर्माण और प्रोत्साहन, अनुमोदन, व्यावसायिक लक्ष्य, इनके माध्यम से जो है बच्चों में अभिप्रेरणा को विकसित किया जा सकता है। आगे कहा गया है कि मैकडूगल ने जो है चौदह संवेगों की खोज की थी। किसने? मैकडूगल ने चौदह संवेगों की खोज की थी। आगे कहा गया है कि एशियाटिक सोसाइटी संस्था ये कहाँ है? तो ये जो है कलकत्ता में है। एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना जो है जेम्स विलियम्स ने की थी। तो ये बात भी आप ध्यान रख सकते हैं। फ्रेंड्स, इस सेशन में इतना ही, मिलते हैं अगले सेशन में। धन्यवाद।